वंदे Purushottam. ठाकुर बंगला के बड़े बरामदे के अंदर श्री श्री THAKUR ji एक कमरा में बैठे हैं एवं विभिन्न विषयों पर वाणियाँ दे रहे हैं। उन्होंने अचानक घर के बाहर बेर के पेड़ पर नजर पड़ते ही वाणी देना बंद करके सामने बैठी महिला से कहा कि देखो तो पेड़ पर पक्षियाँ झगड़ा कर रही हैं, उसे उड़ा दो। उक्त महिला ने जाकर ताली बजा बजा कर हट हट कहकर उन्हें उड़ा दिया। महिला ने कहा कि झगड़ा की कोई बात नहीं थी, मैना सब आपस में किचिर मिचिर कर रहे थे। श्री श्री THAKUR ji ने पुनः वाणी देना शुरू किया। थोड़ी देर बाद सेवा दी कमरे के अंदर आई तो श्री श्री THAKUR ji ने कहा कि मैना आपस में झगड़ा कर रहे हैं, उसे भगा दो। सेवादी ने जाकर देखा कि दो मैना मिलकर एक मैना को चोंच से घायल कर रहे हैं। सेवादी ने उस मैना को भगा दिया। उन्होंने नज़दीक से जाकर देखा कि घायल मैना मर गया है, आँखें निकल गई हैं। सेवादी आकर चुपचाप बैठ गई। वह हिम्मत नहीं जुटा रही थी कि श्री श्री THAKUR ji से कहे कि मैना मर गई है। वाणी समाप्त होने पर श्री श्री THAKUR ji ने पूछा तो सेवादी कुछ कह नहीं पा रही थी। बार बार पूछने पर उसने पूरी घटना बताई तो श्री श्री THAKUR ji अत्यंत गंभीर हो गए। चेहरा शोकाकुल होकर काला हो गया। वे कातर स्वर से कहने लगे कि हाय, मैंने उसके बातों पर क्यों विश्वास किया? मैं स्वयं जाकर उसे भगा दिया होता। हे दयाल, अब मैं क्या करूं? वहां सभी लोग स्तब्ध थे। पहले वाली महिला श्री श्री ठाकुर के चरणों में जाकर क्षमा मांगने लगी एवं कही कि इसमें आपका कोई दोष नहीं है, मेरी नादानी के कारण यह दुर्घटना हुई है। श्री श्री THAKUR ji उठकर शोकाकुल अवस्था में दूसरे कमरे में जाकर बैठ गए। सात्वती 2017 जून अंक पृष्ठ संख्या 23, जीवन ज्योति से। जय गुरु।